दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे TGT, PGT, LT grade, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और नेट जेआरएफ के लिए इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। पहला प्रश्न है, निम्न में से किन तीन यूरोपीय देशों के बीच गठबंधन को ट्रिपल अंतांत 1882 के रूप में जाना जाता है? तो ट्रिपल अंतांत या ट्रिपल अलायंस दोस्तों, ये 1882 की संधि जर्मनी को ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली से जोड़ती है। तो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली। दोस्तों जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली यूरोपीय देशों के बीच हुए गठबंधन समझौते को ट्रिपल अंतांत या ट्रिपल एंटेंट के रूप में जाना जाता है। इस संधि की प्रमुख धाराएं ये थीं कि यदि इटली के ऊपर फ्रांस आक्रमण करे तो ऑस्ट्रिया और जर्मनी अपने मित्र इटली की सहायता करेंगे, यदि जर्मनी के ऊपर फ्रांस आक्रमण करे तो इटली जर्मनी की पूरी सहायता करेगा। और ये संधि पाँच वर्ष के लिए की गई थी। त्रिकुट संधि के फलस्वरूप मध्य यूरोप में ऑस्ट्रिया, जर्मनी और इटली राज्यों का एक शक्तिशाली गुट बन गया था। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो के साथ सुमेलन करिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। इसमें देखिए सूची एक में पुस्तकें और सूची दो में लेखकों के नाम दिए गए हैं। इरफान हबीब ये इतिहासकार हैं, इनकी पुस्तक है देखिए imagining river Saraswati a defence of common sense, यहाँ पर ए का दूसरा हो जाएगा। बीबी लाल की पुस्तक है perhaps the earliest ploughed field so far excavated anywhere in the world. R H Meadow की पुस्तक है the domestication and exploitation of plants and animals in greater Indus valley. और मार्सिया ए फेंट्रेस की रचना है, देखिए मार्सिया ए फेंट्रेस की regional interaction in Indus valley urbanisation. तो दो एक चार और तीन, यहाँ पर सही सुमेलन दो एक चार और तीन आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो के साथ सुमेलन करिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। यहाँ पर साहित्यिक लेखक और उनके लेखन की भाषा का मिलान करना है। राधानाथ रे ये ओडिया भाषा के लेखक हैं। सुब्रमण्यम भारती तमिल कवि हैं। भाई वीर सिंह पंजाबी लेखक हैं और केरल वर्मा ये मलयालम लेखक हैं। तो तीन चार एक और दो, तीन चार एक और दो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बंगाल विभाजन के जवाब में राष्ट्रवादियों द्वारा प्रवर्तित विरोध के नवीन साधन थे क्या? विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार। इसके अलावा आप देखिए विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, स्वदेशी की तरफदारी, स्वदेशी मेलों का आयोजन और राष्ट्रवादी प्रसार के लिए नई समितियों का उदय उदय। तो यहाँ पर एक, दो, तीन, चार और छः, एक, दो, तीन और छः, यहाँ पर ऑप्शन सी एक, दो, तीन, छः आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। आप जान लीजिए बंगाल विभाजन के जवाब में राष्ट्रवादियों ने जो विरोध किया उसमें विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, स्वदेशी की तरफदारी, स्वदेशी मेलों का आयोजन, राष्ट्रवादी प्रसार के लिए नई समितियों का उदय, विदेशी कपड़ा बेचने वाली दुकानों के सामने धरना और कपड़ा मिलों, राष्ट्रीय बैंक, दिया सलाई के कारखाने, राष्ट्रीय स्कूल आदि खोले गए थे। अगला प्रश्न है, जनरल नियाजी ने मुक्ति वाहिनी के समक्ष समर्पण कब किया था, आपको बताना है। तो सही उत्तर 16 दिसंबर 1971 को, ऑप्शन डी। दोस्तों 16 दिसंबर 1971 को ढाका में एक सैनिक समारोह में पाकिस्तान के जनरल नियाजी ने भारत के लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के सम्मुख आत्मसमर्पण किया था। 1970-71 में शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में बांग्लादेश की स्वायत्तता का आंदोलन प्रारंभ हुआ था और बांग्लादेश की जनता शेख मुजीबुर रहमान के साथ थी। अगला प्रश्न है, 1947 में स्वतंत्रता प्राप्ति तक किस स्थान पर सर्वाधिक कांग्रेस अधिवेशन आयोजित किए गए थे? ऑप्शन है लाहौर, मद्रास, बम्बई और कलकत्ता। तो सही उत्तर है कलकत्ता, ऑप्शन डी। और आप जान लीजिए दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सर्वाधिक अधिवेशन कलकत्ता में कुल छह बार आयोजित किया गया था। ये थे उन्नीस, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ नब्बे, उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ अट्ठाईस। तो सबसे अधिक कांग्रेस अधिवेशन कलकत्ता में आयोजित किए गए थे स्थापना से लेकर स्वतंत्रता तक। अगला प्रश्न है, कौन सी रपट मुस्लिम समुदाय पर कांग्रेस सरकार के अपराधों के संबंध में मुस्लिम लीग के संकेत पर तैयार नहीं कराई गई थी? पीरपुर रपट, शरीफ रपट, Muslim suffering under Congress rule रपट या फिर सर मोहम्मद सादुल्ला रपट। तो सही उत्तर सर मोहम्मद सादुल्ला रपट। दोस्तों पीरपुर रपट, शरीफ रपट और Muslim suffering under Congress rule रपट मुस्लिम समुदाय पर कांग्रेस सरकार के अपराधों के संबंध में मुस्लिम लीग के संकेत पर तैयार कराई गई थी, जबकि सर मोहम्मद सादुल्ला रपट मुस्लिम लीग के संकेत पर तैयार नहीं कराई गई थी। लीग ने प्रारंभ से ही अंग्रेजों का समर्थन करने और कांग्रेस का विरोध करने की नीति अपनाई थी। लीग ने आरंभ से अंग्रेजी शासन के समर्थन और राष्ट्रीय आंदोलन के विरुद्ध कार्य किया था। लीग के संगठन का प्रमुख आधार मुस्लिम धर्म था और लीग आरंभ से ही आप जान लीजिए दोस्तों कि लीग जो थी आरंभ से मुसलमानों की सांप्रदायिक भावनाओं को बढ़ावा देने की नीति को अपनाई थी। अगला प्रश्न है महात्मा गांधी के अहिंसात्मक क्रांति के महात्मा गांधी अहिंसात्मक क्रांति के सौम्य पैगंबर थे, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर लैरी कॉलिंस और डोमिनिक लेपियर। देखिए दोस्तों, ये कथन लैरी कॉलिंस और डोमिनिक लेपियर का है, जबकि लुई फिशर ने 1942 के जून में गांधी जी से पूछा था कि किसानों की हालत में सुधार लाने के लिए आपके पास क्या कार्यक्रम है, तो उनका जवाब था किसान जमीन पर कब्जा कर लेंगे, इसके लिए हमें उनसे कुछ कहना नहीं होगा, वो खुद ज़मीन ले लेंगे। जब फिशर ने कहा क्या भूस्वामियों को हर्जाना दिया जाएगा, तो उन्होंने जवाब दिया आर्थिक दृष्टि से ये असंभव होगा। दोस्तों आप जान लीजिए कि महात्मा गांधी अहिंसात्मक क्रांति के सौम्य पैगंबर थे, ये लैरी कॉलिंस और डोमिनिक लेपियर का कथन है। अगला प्रश्न है, नील विद्रोह आरंभ हुआ था कब? तो सही उत्तर है नील विद्रोह ये अठारह सौ उनसठ में आरंभ हुआ था। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। नील विद्रोह का आरंभ अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ और ये आंदोलन बंगाल के नादिया जिले के गोविंदपुर गांव से शुरू हुआ था। इसका नेतृत्व विष्णु विश्वास ने किया था और इस आंदोलन का उद्देश्य नील उत्पादकों के शोषण के खिलाफ किसानों का खुला संघर्ष था। अगला प्रश्न है, समाचार पत्र इंडियन मिरर के संपादक कौन थे? तो आप जान लीजिए इंडियन मिरर के संपादक मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ ठाकुर थे। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मद्रास के 1927 के कांग्रेस अधिवेशन का जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने साइमन कमीशन के बहिष्कार का प्रस्ताव स्वीकार किया था, तत्कालीन अध्यक्ष कौन थे? तो सही उत्तर doctor M A Ansari, option D. याद रखिएगा, मद्रास के अपने दिसंबर 1927 के सालाना जलसे में कांग्रेस ने एक प्रस्ताव रखा कि कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज होगा और वह प्रस्ताव एक झटके में पारित होगा। इस अधिवेशन के अध्यक्ष डॉक्टर एम ए अंसारी थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से एक नहीं थे? आपको बताना है। दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बदरुद्दीन तैयब जी या फिरोज शाह मेहता। तो सही उत्तर सुरेंद्रनाथ बनर्जी दोस्तों कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से नहीं थे। 26 जुलाई 1876 को उन्होंने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी, जो कांग्रेस के पूर्व का सर्वाधिक शक्तिशाली संगठन था। दिसंबर अठारह सौ तिरासी में इंडियन एसोसिएशन के अखिल भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया और दिसंबर अठारह सौ पचासी में दूसरा सम्मेलन करने की घोषणा की गई और यही कारण था कि अखिल भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन से जुड़े सुरेंद्रनाथ बनर्जी अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना सत्र में शामिल नहीं हुए थे।
अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी कौन थी? आपको बताना है। तो ये था फ्री प्रेस ऑफ इंडिया। दोस्तों, आप जान लीजिए कि 1935 तक कुल चार समाचार एजेंसियों की स्थापना की गई थी। इसमें सबसे पहली समाचार एजेंसी राइटर थी, इसकी स्थापना 1860 में की गई। इसके बाद एसोसिएट प्रेस ऑफ इंडिया की स्थापना 1905 में की गई। तीसरी समाचार agency free press of India थी, जिसकी स्थापना 1927 में की गई और ये भारत की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, एनी बेसेंट द्वारा प्रारंभ किया गया स्वराज स्वराज शासन आंदोलन या होम रूल लीग का लक्ष्य क्या था? तो सही उत्तर है भारत के लिए स्वशासन या होम रूल प्रारंभ करना। दोस्तों 1915 के शुरू में एनी बेसेंट ने दो अखबारों न्यू इंडिया और कॉमनवेल के माध्यम से आंदोलन छेड़ा। उनकी मांग थी कि जिस तरह से गोरे उपनिवेशों में वहां की जनता को अपना, अपनी सरकार बनाने का अधिकार दिया गया है, भारतीय जनता को भी स्वशासन का अधिकार मिले। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें बकरीद के अवसर पर गोवध को निषिद्ध किया? तो ये कौन सा था? 1919 के मुस्लिम लीग का अमृतसर अधिवेशन, 1937 के मुस्लिम लीग का लखनऊ अधिवेशन, 1940 के मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन। तो सही उत्तर 1919 के मुस्लिम लीग का अमृतसर अधिवेशन। प्रथम विश्व युद्ध के बाद रौलट कानूनों के विरोध और खिलाफत असहयोग आंदोलन के दौरान राष्ट्रवादी धारा मजबूत हुई। हिंदू मुस्लिम एकता के नारे लगे। मुस्लिम लीग ने 1919 के अमृतसर अधिवेशन में प्रस्ताव पारित करके बकरीद के अवसर पर गोवध को निषिद्ध किया था और मुस्लिम लीग ने हिंदू मुस्लिम एकता को ध्यान में रखकर ये प्रस्ताव पारित किया था मानो सारी दुनिया को दिखाने के लिए कि हिंदू मुसलमान एक हैं। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है, बंगाल में कृषक प्रजा पार्टी के संस्थापक कौन थे? आपको बताना है। तो सही उत्तर फजलुल हक। दोस्तों, बंगाल में कृषक प्रजा पार्टी के संस्थापक फजलुल हक थे। फजलुल हक 1904 में कांग्रेस में शामिल हुए, लेकिन बाद में मुस्लिम लीग के सदस्य बन गए। उन्होंने गोलमेज के पहले और दूसरे सम्मेलन में मुस्लिम लीग का प्रतिनिधित्व किया था। 1937 से उन्नीस तक ये बंगाल के मुख्यमंत्री भी रहे थे। अगला प्रश्न है, अपने कौन से अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार देसी रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? तो सही उत्तर, देसी रियासतों के प्रति अपनी नीति नागपुर अधिवेशन 1920 में घोषित की गई थी। आप जान लीजिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक पैंतीसवां अधिवेशन अहमदाबाद में हुआ था। इसकी अध्यक्षता हकीम अजमल खान ने की। और 1920 में नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन हुआ, जिसमें कांग्रेस ने पहली बार देसी रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी।
अगला प्रश्न कथन और कारण से सही, कथन और कारण से संबंधित है। आप देखिए इसमें कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो देखिए, गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल ने, गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल ने सन 1913 में की थी, बिल्कुल सही है। उसका उद्देश्य भारत में लोकतांत्रिक राज्य की स्थापना करना था जिसमें सभी संप्रदायों के प्रतिनिधि सरकार में शामिल होंगे। तो दोस्तों ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। गदर पार्टी का जन्म अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के एस्टोरिया में 1913 में अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से हुआ था। गदर पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष सोहन सिंह भाकना थे। अन्य संस्थापक सदस्यों में लाला हरदयाल, लाला ठाकुरदास थे। 21 अप्रैल 1913 को पारित प्रस्ताव में कहा गया कि गदर पार्टी हथियारबंद इंकलाब की मदद से अंग्रेजी राज से भारत को आज़ाद कर कौमी जमहूरियत यानी गणतंत्र स्थापित करेगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार संबद्ध कीजिए और नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन करिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसमें गवर्नर जनरल जो हैं वो मिंटो, जॉन शोर, कॉर्नवालिस और वारेन हेस्टिंग्स का क्रम आपको बताना है। तो सबसे पहले वारेन हेस्टिंग्स आप जानते हैं 1774 से 1785 तक, यानी चार हो जाएगा। उसके बाद कॉर्नवालिस का समय 1786 से सत्रह सौ तिरासी तक। फिर उसके बाद जॉन शोर का समयकाल आता है सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ अट्ठानवे तक, और फिर ला, लास्ट में लॉर्ड मिंटो 1905 से 1910। तो चार तीन दो एक ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे में अपनी अमेरिकी यात्रा के दौरान किन स्थलों पर वेदांत केंद्र स्थापित किए थे? शिकागो, न्यूयॉर्क, सैन फ्रांसिस्को और लॉस एंजलिस में से। तो इसमें सही उत्तर है न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को में। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म सम्मेलन में अमेरिका के शिकागो में भाग लिया और अमेरिका में स्वामी जी ने दो वेदांत केंद्र स्थापित किए, ये न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को में। तो याद रखिएगा ऑप्शन बी और सी, ऑप्शन बी जो है बी और सी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। इसमें आप देखिए जो क्रम होगा वो क्या होगा, तो आप देख सकते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। द डेक्कन एसोसिएशन की स्थापना आप जान लीजिए 1884 में की गई थी। कहाँ पर? पुणे में महा, महादेव गोविंद रानाडे के नेतृत्व में।
ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना अठारह में की गई थी लंदन में दादा भाई नौरोजी के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आप जानते हैं 1885 का है और भारत लीग या इंडियन लीग की स्थापना 1875 में की गई थी शिशिर कुमार घोष के द्वारा। तो सही क्रम क्या हो जाएगा? सबसे पहले 1875 यानी डी हो जाएगा यहाँ पर आपका। डेक्कन एसोसिएशन की स्थापना अठारह में, फिर अठारह सौ चौरासी के बाद अठारह सौ पचासी कांग्रेस आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ए के बाद सी, उसके बाद ए के बाद ए के बाद बी, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छाछठ है। ए बी डी और सी, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। सबसे पहले डेक्कन एसोसिएशन अठारह सौ चौरासी, फिर उसके बाद ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छाछठ, उसके बाद भारत लीग आएगा 1875 और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी। ए बी डी सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, गांधी जी नोआखली कब गए थे आपको बताना है। तो सही उत्तर गांधी जी नोआखली कब गए थे आपको बताना है। अक्टूबर नवंबर 1946 में, जनवरी फरवरी 1947 में, मई जून 1947 या जुलाई अगस्त 1947। तो सही उत्तर दोस्तों अक्टूबर नवंबर 1946 ऑप्शन ए। आप जान लीजिए कि अक्टूबर 1946 में नोआखली क्षेत्र में हिंदू मुस्लिम जो है हिंसा बढ़ गई थी। इस हिंसा ने रायपुर, लक्ष्मीपुर, बेगमगंज आदि क्षेत्रों को प्रभावित किया और गांधी जी 7 नवंबर 1946 को नोआखली गए थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? गोपाल कृष्ण गोखले को, दादा भाई नौरोजी को, सुरेंद्र नाथ बनर्जी को या शंकरन नायर को? तो सही उत्तर दादा भाई नौरोजी को। याद रखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बाद दादा भाई नौरोजी को अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ तिरानवे और 1906 में राष्ट्रीय अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय भारतीय सांस्कृतिक पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता क्या थी? दार्शनिक विचारधारा का विकास, नई क्षेत्रीय भाषा का जन्म, शोध आधारित विगत इतिहास और पुरातत्व का अध्ययन या लेखन के अन्य स्वरूपों के स्थान पर उपन्यास का विकास। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा नई क्षेत्रीय भाषा का जन्म। दोस्तों, भारतीय सांस्कृतिक पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता नई क्षेत्रीय भाषा का जन्म होना माना जाता है, क्योंकि पुनर्जागरण की वजह से भारत के कोने-कोने से विभिन्न पत्रिकाओं की शुरुआत की गई और लोग अंग्रेजों के खिलाफ अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए समाचार पत्र और पत्रिकाओं को माध्यम बनाने लगे।
अगला प्रश्न है, ईसाई धर्म में धर्मांतरित हिंदुओं को पैतृक संपत्ति में उत्तराधिकार प्राप्त करने में सक्षम बनाने वाला अधिनियम कौन सा था? तो सही उत्तर है एक्ट इक्कीस अठारह सौ पचास। आप जान लीजिए अठारहवीं शताब्दी के अंत तक दोस्तों पाश्चात्य संस्कृति का भारत में तेजी से विकास हुआ। इस परिप्रेक्ष्य में 1813 का चार्टर एक्ट पारित किया गया। इस एक्ट के तहत ईसाई मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार करने की अनुमति मिल गई और इसकी अगली कड़ी 1850 की धारा 21 थी, जिसमें यह प्रावधान था कि ईसाई धर्म में धर्मांतरित हिंदुओं को उनके पैतृक संपत्ति से उत्तराधिकार से वंचित नहीं किया जाएगा। और ये अधिनियम भारतीय सामाजिक व्यवस्था पर एक गहरी चोट थी। अठारह सौ सत्तावन के महाविद्रोह का ये भी एक महत्वपूर्ण कारण था। अगला प्रश्न है, तोहफत उल मुहावदीन नामक फारसी पैम्पलेट किसने प्रकाशित किया था? तो उत्तर है राम मोहन राय ने। राम मोहन राय ने तोहफत उल मुहावदीन यानी एकेश्वरवादियों को उपहार नामक फारसी पैम्फलेट का प्रकाशन 1809 में किया और इसमें राजा राम मोहन राय ने मूर्ति पूजा और बहुदेववाद का खंडन किया था। इसके अतिरिक्त एकेश्वरवादियों को उपहार, द प्रीसेप्ट ऑफ जीसस संवाद कौमुदी और मिराटुल अखबार का प्रकाशन राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संस्था ने भारत में सबसे पहले अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार किया था? Baptist Mission College Serampore, Hindu College Calcutta, Poona Sanskrit College या एल्फिंस्टन कॉलेज मुंबई। तो सही उत्तर बैप्टिस्ट मिशन कॉलेज श्रीरामपुर। अंग्रेज धर्म प्रचारक और ईसाई मिशनरियों ने भारत में शिक्षा प्रसार के लिए Baptist Mission College Serampore Calcutta में अपने केंद्र की स्थापना की और उन्होंने भारत में सबसे पहले अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार किया था। अगला है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और इसमें कॉलेज और उनके संस्थापकों के नाम का मिलान करना है। हिंदू कॉलेज की शुरुआत डेविड हेयर के द्वारा की गई। एम ए ओ कॉलेज ये Sir Syed Ahmad Khan Muslim Anglo Oriental College की स्थापना सर सैयद अहमद खान के द्वारा। संस्कृत कॉलेज जोनाथन डंकन और बेथ्यून कॉलेज ज्योतिबा फूले के द्वारा शुरू किया गया। आप जान लीजिए बेथ्यून कॉलेज जो है, बेथ्यून कॉलेज आप जान लीजिए जॉन इलियट ड्रिकवाटर बेथ्यून के द्वारा शुरू किया गया था और यहाँ पर वो विकल्प नहीं है। और ज्योतिबा फूले ने अठारह सौ इक्यानवे में पुणे में कन्या विद्यालय की स्थापना की थी। तो यहाँ पर आप देखिए कौन सा विकल्प आपका सही उत्तर हो जाएगा, चार एक दो बेथ्यून कॉलेज नहीं। यहाँ पर अगर जो यहाँ पर ये बेथ्यून कॉलेज की स्थापना जॉन इलियट ड्रिकवाटर बेथ्यून के द्वारा की गई थी। यहाँ पर कन्या विद्यालय की स्थापना अगर जो है तो ज्योतिबा फुले। चार एक दो तीन ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, Indian society of oriental art की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो सही उत्तर Abanindranath Tagore. Indian society of oriental art की स्थापना अवनींद्रनाथ टैगोर ने की थी। ये बंगाल के निवासी थे। इन्होंने समाज सुधार के लिए अनेक कार्य किए और समाज सेवा में ही इन्होंने समाज सेवा को ही इन्होंने अपने जीवन का एकमात्र लक्ष्य बनाया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से देवबंद आंदोलन के बारे में कौन से कथन सत्य हैं आपको बताना है। चार कथन इसमें दिए गए हैं। देवबंद आंदोलन के संबंध में कौन से कथन सही हैं? यह देवबंद में अठारह में शुरू हुआ था। इसके संस्थापक बदरुद्दीन तैयब जी थे, सही नहीं है। मुसलमानों की आध्यात्मिक और नैतिक स्थिति में सुधार लाना इसका मूल उद्देश्य था, बिल्कुल सही। देवबंद आंदोलन ने साझा राष्ट्रवाद पर जोर दिया, बिल्कुल सही। तो एक, तीन और चार आपके सही हैं। ऑप्शन बी आपका सही नहीं है, क्योंकि देवबंद आंदोलन की शुरुआत उलेमा मोहम्मद कासिम ननौतवी और राशिद अहमद गंगोही के नेतृत्व में अठारह में सहारनपुर के देवबंद नामक स्थान पर दारुल उलूम की स्थापना के साथ किया गया था। अगला प्रश्न है, किस भारतीय कमेटी ने मुडी मैन कमेटी में सेवा आरंभ किया था? किस भारतीय ने मुडी मैन कमेटी में सेवा आरंभ किया था? पंडित मोतीलाल नेहरू, सर तेज बहादुर सप्रू, लाला लाजपत राय या गोखले ने? तो सही उत्तर है सर तेज बहादुर सप्रू यानी टी बी सप्रू ने। मुडीमैन समिति 1924 में गठित सर अलेक्जेंडर मुडीमैन की अगुवाई वाली समिति थी, जिसे ब्रिटिश और भारत सरकार द्वारा आयोजित किया गया था, जो भारतीयों के पूर्ण स्वराज घोषणा के संदर्भ में भारतीय नेताओं की मांगों को पूरा करने के लिए था और तेज बहादुर सप्रू ने मुडीमैन कमेटी में सेवा आरंभ किया था। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाला प्रथम जनजाति समूह कौन था? ऑप्शन है कोल, मुंडा, खासी या संथाल। तो सही उत्तर आप जान लीजिए, खासी समुदाय जो है ये अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाला सबसे पहला समुदाय था, क्योंकि इनका जो विद्रोह था अठारह सौ उनतीस से 1833 तक चला था। और आप जान लीजिए संथाल विद्रोह 1855-56 का है, कोल विद्रोह 1831 से 33 तक चला था और खासी विद्रोह ये अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाला प्रथम जनजातीय समूह था। अगला प्रश्न है, कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिर्फ सिपाहियों की बगावत मानते हैं? ऑप्शन है Eric Stokes, John W Kay, R C Majumdar या एस एन सेन। तो सही उत्तर जॉन डब्ल्यू के। दोस्तों, जॉन विलियम एक ब्रिटिश सैन्य इतिहासकार, सिविल सेवक और सेना के अधिकारी थे। सैन्य इतिहास पर उनके द्वारा किए गए प्रमुख कार्यों में भारत में द हिस्ट्री ऑफ सिपाही युद्ध इस पुस्तक को लिखा गया। 1844 में उन्होंने कलकत्ता रिव्यू शुरू किया।
अठारह सौ छप्पन में उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की सिविल सेवा में प्रवेश किया। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिर्फ सिपाहियों की बगावत माना है। अगला प्रश्न है, सूची एक में विद्रोहों की सूची को सूची दो के स्थान से सुमेलित करिए। सन्यासी विद्रोह बंगाल में हुआ था। विजय नगरम विद्रोह आंध्र प्रदेश में, आप देख लीजिए आधुनिक आंध्र प्रदेश में। वैलू थम्पी विद्रोह ये त्रावणकोर में, और कोलियों का विद्रोह गुजरात में हुआ था। तो तीन चार दो और एक, यहाँ पर विकल्प देखते हैं, तीन चार दो और एक, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जिसने ईसाई धर्म में धर्मांतरित हिंदुओं को उनकी पैतृक संपत्ति को उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त करने की स्वीकृति प्रदान की, उस अधिनियम का नाम क्या था? तो ये था 1850 का एक्ट 21 ऑफ 1850। दोस्तों, जाति निर्योग्यता उन्मूलन 21, अ, जाति निर्योग्यता उन्मूलन एक्ट 21 अधिनियम ऑफ 1850 के द्वारा जाति बहिष्कृत यानी ईसाई धर्म में रूपांतरित हिंदुओं को उनकी पैतृक संपत्ति में उत्तराधिकार प्रदान किया गया था। अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रथम विधि विशेषज्ञ नियुक्त किया गया था किसको? तो सही उत्तर लॉर्ड मैकाले को। और ये किस संदर्भ में? चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में विधि विशेषज्ञ की नियुक्ति का प्रावधान किया गया था और लॉर्ड मैकाले को प्रथम विधि विशेषज्ञ नियुक्त किया गया। और आप जान लीजिए कि 1833 का जो चार्टर एक्ट था, इसी के एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे पहले भारतीय महिला विश्वविद्यालय के प्रथम कुलाधिपति कौन बने थे? Sir R G Bhandarkar, sir Sankaran Nair, sir Tej Bahadur Sapru या सर आशुतोष मुखर्जी? तो सही उत्तर सर आर जी भंडारकर। दोस्तों, सबसे पहले भारतीय महिला विश्वविद्यालय के कुलाधिपति आर जी भंडारकर थे। रामकृष्ण गोपाल भंडारकर 6 जुलाई अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ, छह जुलाई अठारह सौ सैंतीस से, अ, अठारह सौ सत्ताईस, अ, देखिए, सैं-, अ, जो है राम कृष्ण गोपाल भंडारकर भारत के विद्वान, इतिहासकार, समाज सुधारक थे। भारत के पहले आधुनिक स्वदेशी इतिहासकार भंडारकर अंग्रेजों के विरोधी नहीं थे, पर वे राष्ट्रवादी चेतना के धनी थे। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है। देखिए, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, इनकी पुस्तक है ए नेशन इन मेकिंग, सही है। मौलाना आज़ाद की इंडिया विंस फ्रीडम सही है। रमेश चंद्र दत्त की इंडिया टुडे सही नहीं है। लाला लाजपत राय की अनहैप्पी इंडिया सही है। तो ऑप्शन सी आपका सही नहीं है। क्यों? क्योंकि आप जान लीजिए कि रमेश चंद्र दत्त ने इंडिया टुडे नहीं बल्कि भारत का आर्थिक इतिहास लिखा है।
अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक पूंजी निवेश किस क्षेत्र में हुआ था, आपको बताना है। तो सही उत्तर, भारत में सबसे अधिक पूंजी निवेश रेलवे, बैंकिंग, बीमा और जहाज रानी क्षेत्र में हुआ था। किसी भी विदेशी व्यक्ति या संस्था द्वारा 1833 तक भारत के विकास से संबंधित किसी भी क्षेत्र में पूंजी निवेश नहीं किया गया था। भारत में पूंजी निवेश मुख्य रूप से अठारह सौ सत्तावन के बाद हुआ, वो भी काउंटर गारंटी की शर्त पर। और वास्तविकता ये थी कि 1914 ईस्वी के पहले भारत में अंग्रेजी पूंजी निवेशन रेलवे, सड़क, बैंक, सीमा, व्यापारिक जहाज, खनिज उद्योग, वित्तीय संस्थाओं और वित्तीय निगम में लगाई गई थी। अगला प्रश्न है, बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार किस सन में पृथक होकर एक अलग प्रांत बना था? तो सही उत्तर 1936 में। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में बढ़ते राष्ट्रीय भावना के प्रसार के केंद्र बंगाल विभाजन करने के उद्देश्य से 1905 में आप जानते हैं बंगाल का विभाजन किया गया और भारतीयों द्वारा लगातार विरोध प्रदर्शन को देखते हुए 1911 में इसे वापस ले लिया गया। 1912 में बंगाल से बिहार और उड़ीसा को अलग करके नया प्रांत बनाया गया और अंततः 1936 में बिहार और उड़ीसा को भी अलग-अलग प्रांत बना दिया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने ये कहा है कि सन 1765 से 1772 की अवधि में बंगाल की सरकार एक डाकू राज्य थी? तो सही उत्तर है के एम पणिक्कर का कथन है। दोस्तों 1765 में क्लाइव दूसरी बार भारत आया और बंगाल का गवर्नर बना। अपने द्वितीय भारत प्रवास के दौरान उसने 1765 में बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्राप्त की, जिसके बदले नवाब को तिरपन लाख रुपए कंपनी द्वारा चुकाए जाने थे। इन प्रावधानों के बाद समस्त भू राजस्व पर कंपनी का अधिकार हो गया। क्लाइव ने दोहरी शासन व्यवस्था के अंतर्गत प्रशासन, राजस्व वसूली और दीवानी न्याय अपने पास रखे और आंतरिक शांति व्यवस्था, फौजदारी न्याय और अन्य समस्त प्रशासनिक दायित्व नवाब पर छोड़ दिए। यानी क्लाइव ने प्रशासन का अधिकार तो लिया लेकिन उत्तरदायित्व ग्रहण नहीं किया। यही द्वैध शासन की प्रणाली कहलाई थी। और दोस्तों इसी को लक्ष्य करके इतिहासकार के एम पणिक्कर ने कहा है कि सन 1765 से 1772 की अवधि में बंगाल की सरकार में एक डाकू राज्य था। अगला प्रश्न है, अल्बुकर्क ने गोवा कब्जा कहाँ से किया था? आपको बताना है। तो सही उत्तर बीजापुर से। अल्बुकर्क ने 1510 में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह को हराकर गोवा पर अधिकार किया था और भारत में पुर्तगाल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क था। इसे पुर्तगाली शक्ति को भारत में क्षेत्रीय आधार प्रदान किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों 1901 के सिंचाई आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो सही उत्तर है 1901 के सिंचाई आयोग का अध्यक्ष सर सी स्कॉट मानक्रीफ थे। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। कोलिन स्कॉट मानक्रीफ की अध्यक्षता में 1901 में सिंचाई आयोग की स्थापना की गई थी।
और आप जान लीजिए कि आ, किसानों को ऋण उपलब्ध कराने के लिए एक सहकारी उधार समिति अधिनियम पारित किया गया और 1905 में पूसा कृषि अनुसंधान की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, सूची एक के रियासतों का मिलान सूची दो में उन वर्षों से करें जब उन पर व्यपगत सिद्धांत थोपा गया था। उदयपुर अठारह में, सतारा 1848 में, झांसी अठारह में और नागपुर अठारह में। तो सही सुमेलन हो जाएगा तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय युद्ध प्रथम कर्नाटक युद्ध के आरंभ होने के लिए उत्तरदायी था, आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कौन सा यूरोपीय युद्ध प्रथम कर्नाटक युद्ध के आरंभ होने के लिए उत्तरदायी था? तो ये था ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध। प्रथम कर्नाटक युद्ध का कारण ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध था और ये यूरोप में 1746 में रहा। उत्तराधिकार के संघर्ष में पांडिचेरी के गवर्नर डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों की जीत हुई थी। अपने दावेदार को गद्दी पर बैठाने के बदले में उन्हें उत्तरी सरकार का क्षेत्र मिला था। अगला प्रश्न है, देखिए गवर्नर जनरलों का मिलान उनके नीतियों से करना है। लॉर्ड रिपन ये स्थानीय स्वशासन को प्रारंभ करने वाला गवर्नर जनरल था। लॉर्ड कैनिंग ने कंपनी शासन, लॉर्ड कैनिंग के समय में अठारह सौ सत्तावन के जो विद्रोह था उसके बाद कंपनी शासन का अंत हो गया था। लॉर्ड डलहौजी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या व्यापक सिद्धांत शुरू किया था और लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि प्रणाली की शुरुआत की थी। तो सही मिलान आपका हो जाएगा चार तीन दो और एक, ऑप्शन डी आपका सही मिलान है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लेखकों और उनकी रचना का सही युग्म सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। देखिए हसन निजामी की पुस्तक है, हसन निजामी, ये आप देखिए तारीख ए शाही, तो ये आपका गलत हो जाएगा क्योंकि हसन निजामी अहमद यादगार की पुस्तक है। मिनहाज ए सिराज तबकात नासरी सही है, अमीर खुसरो की हस्त बिहिस्त सही है, जियाउद्दीन बर्नी की फतवा ए जहांदारी, तो ये सभी सही है। ऑप्शन ए जो है आपका सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत और उज्बेकिस्तान के दो बादशाहों के नाम बताइए जो हिंदू कोह या हिंदुकुश दोनों साम्राज्यों की सीमा तय करने पर सहमत हुए थे, आपको बताना है। तो ये थे अब्दुल अकबर और अब्दुल्ला खां उज्बेक। अठारह सौ तिरपन में पंद्रह सौ तिरासी, अठारह सौ तिरपन नहीं, पंद्रह सौ तिरासी, ये जो वर्ष है आप याद रखिए। पंद्रह सौ तिरासी में अब्दुल्ला खां उज्बेक ने तैमूरी शासन शाहरुख मिर्जा के से बल्ख छीना और उसके बाद पंद्रह सौ पचासी में बदख्शां को भी छीन लिया। मिर्जा हकीम की मृत्यु के बाद पंद्रह सौ पचासी में अकबर ने काबुल को अपने साम्राज्य में मिला लिया। इस प्रकार अब मुगल और उज्बेक सीमाएं एक दूसरे से लग गई थीं। तो इसको क्या हुआ कि हिंदुकुश जो था उसको दोनों राज्यों के मध्य की सीमा तय करते हुए एक समझौता हुआ था अकबर और अब्दुल्ला खां उज्बेक के बीच। अगला प्रश्न है, उस भूमि को किस नाम से जाना जाता था जिसे सुल्तान प्रत्यक्ष रूप से लगान प्राप्त करता था? तो सही उत्तर है खालसा। दोस्तों, वह भूमि जो केंद्रीय सरकार या सुल्तान की भूमि मानी जाती थी और जिससे सुल्तान के कर्मचारी लगान वसूल करते थे, खालसा भूमि कहलाती थी। अगला प्रश्न है, मध्यकाल में प्रचलित सिक्का हूड़ किस धातु से बनाया गया था? तो हूड़ जो है ये सोने से बनाया गया सिक्का था। अगला प्रश्न है, मध्यकाल में किसे उनकी सेवाओं के लिए मिल्क या मदद ए माश नामक भूमि, भूमि अनुदान दिया जाता था? तो सही उत्तर धर्माचार्यों और विद्वानों को। याद रखिएगा, मदद ए माश भूमि धर्माचार्यों या विद्वानों को दिया जाता था। इसे सयूरगल और मिल्क भूमि के रूप में भी जाना जाता था। ये वंशानुगत होता था, भूमि हस्तांतरित नहीं होती थी। अगला प्रश्न है, निम्न मकबरों को उनके कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर आप मकबरे हैं और उनका कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित। अतगा खान का मकबरा नई दिल्ली में है, सी पहले आएगा। फिर शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में, ए आ जाएगा। उसके बाद अकबर का मकबरा सिकंदरा में, डी आएगा। और फिर आसफ खां का मकबरा लाहौर में, B. C A D B, C A D B ये आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन सी सही सुमेलन है। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, देखिए बाबा फरीद ये चिश्तिया शाखा से संबंधित थे। शेख हमीदुद्दीन हमीदुद्दीन नागौरी ये आप देखिए सोहरावर्दिया से, मियाँ मीर कादिरिया से और शाह वलीउल्लाह ये नक्शबंदिया सिलसिला से संबंधित थे। आईने अकबरी में अबुल फजल ने चौदह सूफी सिलसिलों का उल्लेख किया है। चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी, नक्शबंदी प्रसिद्ध थे। सैयद मोहम्मद हाफिज के अनुसार चिश्ती भारत का सबसे पहला प्राचीन सूफी सिलसिला है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है सन ग्यारह सौ बानवे में शिहाबुद्दीन गोरी की सेना के साथ भारत आए थे।
बाद में उन्होंने चिश्तिया परंपरा की नींव रखी। उन्होंने यहाँ आकर अनेक स्थानों के भ्रमण करने के बाद अजमेर को अपना अस्थायी निवास बनाया। उनकी समाधि अजमेर में है। ख्वाजा बख्तियार काकी सुल्तान इल्तुतमिश के समकालीन थे। उन्होंने बाबा फरीद को चिश्तिया सिलसिला या चिश्तिया सिलसिला में दीक्षित किया था। बाबा फरीद के कारण चिश्तिया सिलसिले को भारत में व्यापक लोकप्रियता मिली। शेख हमीदुद्दीन नागौरी ये सुहरावर्दी सिलसिले से संबंधित थे। सही उत्तर आपका बी हो जाएगा, दो तीन एक चार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है या सही है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा फादर एंथनी मानसरेट, ये अकबर के शासनकाल से संबंधित हैं। मार्को पोलो मारवर्मन कुलशेखर, न कि मोहम्मद गजनवी। सर टॉमस रो जहांगीर के शासनकाल में आया था और ट्रेवर्नियर ये शाहजहां के शासनकाल में आया था। तो केवल एक सही है, option C father Anthony Monserrate, ये अकबर के शासनकाल से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, कलीलाह और दिमना निम्नलिखित में से किस ग्रंथ का अरबी रूपांतरण है? तो सही उत्तर पंचतंत्र, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। कलीलाह और दिमना पंचतंत्र का अरबी रूपांतरण है। महाभारत का फारसी अनुवाद रज्मनामा नाम से किया गया। पंचतंत्र का फारसी अनुवाद जो है ये अनवर ए सुहैली नाम से किया गया। सिंहासन बत्तीसी का फारसी भाषा में अनुवाद अब्दुल कादिर बदायूनी ने नामा ए खिराद अफजा के नाम से किया था। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए। इब्ने हसन, इब्ने हसन की पुस्तक है the central structure of Mughal empire. P Saran की पुस्तक है the provincial government of Mughals. Moreland की पुस्तक है India at the death of Akbar और एम अतहर अली की the Mughal nobility under Aurangzeb. चार एक दो तीन आपका सही सुमेलन हो जाएगा, चार एक दो तीन, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सूची एक के संग्रहालय और पुस्तकालय का सुमेलन सूची दो में दिए गए स्थानों से करिए। सालार जंग संग्रहालय ये हैदराबाद में है। राष्ट्रीय संग्रहालय आप जानते हैं नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता में और राष्ट्रीय अभिलेखागार नई दिल्ली में स्थित है। देखिए तो यहाँ पर सही सुमेलन क्या हो जाएगा आप देख सकते हैं। आप देखिए तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, भक्त संत और उनके कार्य क्षेत्रों से संबंधित कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। शंकर देव उत्तर प्रदेश, ये सही सुमेलित नहीं है। नामदेव महाराष्ट्र सही सुमेलित है। तुकाराम महाराष्ट्र सही है। चैतन्य प्रभु बंगाल सही है। दोस्तों, शंकर देव उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि असम के बड़े धार्मिक समाज सुधारक थे। इन्होंने असम में भक्ति आंदोलन का प्रचार प्रसार किया। इन्होंने कृष्ण की भक्ति पर बल दिया और वो एक ईश्वर में विश्वास रखते थे। उन्होंने एक शरण संप्रदाय की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, वह विदेशी यात्री कौन था जिसने तालीकोटा युद्ध में पराजय के उपरांत विजयनगर का भ्रमण और वर्णन किया था? तो सही उत्तर सीजर फ्रेडरिक ऑप्शन बी। दोस्तों, 1565 में बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर ने तालीकोटा के युद्ध में, जिसे राक्षसी तांगड़ी या बन्नी हट्टी का युद्ध कहते हैं, विजयनगर को बुरी तरह परास्त किया। इस युद्ध के बाद विजयनगर का भ्रमण सीजर फ्रेडरिक नामक विदेशी यात्री ने किया था। अगला प्रश्न है और आज के प्रैक्टिस सेट का आखिरी प्रश्न है कि सूची एक यानी राज्य को सूची दो राजवंश से सही सुमेलित कीजिए और दिए गए कोट से सही उत्तर का चयन करिए। खानदेश तो फारूकी, खानदेश फारूकी, बरार, आप देखिए बरार इमाद शाही वंश, बीजापुर आदिल शाही, गोलकुंडा आप जानते हैं कुतुब शाही और बीदर बरीद शाही। तो यहाँ पर दो एक तीन चार पाँच सही सुमेलन क्या हो जाएगा, दो एक तीन चार पाँच। तो यहाँ पर आप देखिए ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही सुमेलन हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो विभिन्न राज्यों द्वारा आयोजित किए जाने वाले अध्यापक भर्ती परीक्षाओं के साथ विभिन्न राज्य लोक सेवा आयोगों द्वारा आयोजित सामान्य ज्ञान और सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के भारतीय इतिहास खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।